सुप्रभात बच्चों, आज हम कहानी की रचना प्रक्रिया क्लास ट्वेल्थ टॉपिक पर चर्चा करेंगे, जो आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा। मैं ओम प्रकाश गोस्वामी, केंद्रीय विद्यालय मुजफ्फरनगर। तो चलते हैं बच्चों कहानी की रचना प्रक्रिया की तरफ। कहानी की रचना प्रक्रिया से पहले हमें समझना होगा कि कहानी क्या है। बच्चों, कहानी वह छोटी आख्यानात्मक आख्यानात्मक जिसको सुनाया जाता है, जिसको बोला जाता है, जिसको कहा जाता है, तो कहानी वह छोटी आख्यानात्मक रचना है जिसे एक बैठक में पढ़ा जा सके, जो पाठक पर एक समन्वित प्रभाव उत्पन्न करने के लिए लिखी गई हो, जिसमें उस प्रभाव को उत्पन्न करने में सहायक तत्वों के अतिरिक्त और कुछ न हो और जो अपने आप में पूर्ण हो। मुंशी प्रेमचंद के अनुसार कहानी की बात करते हैं। प्रेमचंद ने कहानी के बारे में क्या कहा है, कहानी क्या है प्रेमचंद जी के अनुसार, जो एक बहुत ही प्रसिद्ध और लोकप्रिय कहानीकार रहे हैं। कहानी वह ध्रुपद की तान है। ध्रुपद एक राग होता है बच्चों, जो बहुत ही सुंदर राग होता है। तो प्रेमचंद ने कहानी को ध्रुपद के राग की तान की तरह बताया है, जिसमें गायक महफिल शुरू होते ही अपनी संपूर्ण प्रतिभा दिखा देता है। एक क्षण में चित्त, चित्त यानी मन को इतने माधुर्य से परिपूर्ण कर देता है जितना रात भर गाना सुनने से भी नहीं हो सकता। कहानी एक रचना है जिसमें जीवन के किसी एक अंग या किसी एक मनोभाव को प्रदर्शित करना ही लेखक का उद्देश्य रहता है। यानी कहानी में पूरे जीवन का उल्लेख नहीं होता है, जीवन की किसी एक घटना का उल्लेख किया जाता है। उसके चरित्र, उसकी शैली, उसका कथा विन्यास सब उसी एक भाव को पुष्ट करते हैं। लेखक जिस संदेश को, जिस घटना को, जिस भाव को, विचार को आप तक पहुंचाना चाहता है, लेखक का ध्यान कहानी में उसी संदेश को पाठक तक पहुंचाने की कोशिश करता है, प्रयास रहता है। उपन्यास की भांति उसमें मानव जीवन का संपूर्ण तथा बृहद रूप दिखाने का प्रयास नहीं किया जाता। वह ऐसा रमणीय उद्यान नहीं जिसमें भांति भांति के फूल बेल बूटे सजे हुए हों, बल्कि एक गमला है। प्रेमचंद जी क्या कहते हैं, कहानी किसकी तरह है? एक गमले की तरह है जिसमें एक ही पौधे का माधुर्य अपने समुन्नत रूप में दृष्टिगत दृष्टिगोचर होता है। दृष्टिगोचर मीन्स दिखाई देता है, यानी कहानी एक गमले की तरह है। बगीचे की तरह क्या होता है? उपन्यास। यानी उपन्यास में जीवन, संपूर्ण जीवन का वृतांत होता है, बल्कि कहानी में जीवन की किसी एक घटना का, किसी एक भाव का, किसी एक संदेश का उल्लेख किया जाता है लेखक के द्वारा, कहानीकार के द्वारा। तो ये विचार थे प्रेमचंद के।
बच्चों, बात करते हैं कहानी के तत्व, यानी कहानी की जो रचना है वो किस प्रकार होती है। तो उसके कुछ तत्व होते हैं, जब उन तत्वों का ताना बाना बुन जाता है, उसका एक खाका होता है, एक एक ड्राफ्टिंग होती है, एक ढांचा होता है। जब वो ढांचा तैयार हो जाता है, उस ढांचे का सामान हमारे पास होता है। जैसे मकान बनाना है तो मकान के लिए जो भी मटेरियल चाहिए, यदि वो मटेरियल है और कारीगर उसको ठीक से लगा देता है, मकान बन जाता है। वैसे ही कहानी का जो स्ट्रक्चर है, कहानी का जो ढांचा है, उस ढांचे में क्या क्या चीज़ होती हैं उनको हम कहते हैं तत्व। और यदि वो ढांचा खड़ा हो गया, वो तत्व हमारे पास हैं, सब कुछ सही है, तो कहानी रची जा सकती है, कहानी लिखी जा सकती है। तो बात करते हैं कहानी के तत्वों की। कौन कौन से तत्व हैं कहानी के? रोचकता, यानी जो पाठक को खुश करे, प्रसन्न करे, प्रभाव, इम्प्रेस करे, तथा वक्ता एवं श्रोता यानी डायलॉग, संवाद, कहानीकार एवं पाठक के बीच यथोचित संबद्धता बनाए रखने के लिए सभी प्रकार की कहानियों में निम्नलिखित तत्व महत्वपूर्ण माने गए हैं। कौन कौन से तत्व जरूरी हैं कहानी के लिए, कहानी रचना के लिए, कहानी लेखन के लिए? कथा वस्तु, कथा वस्तु मीन्स कथानक, स्टोरी। जब तक आपका के पास स्टोरी का मटेरियल नहीं होगा, लेखक के पास जब तक स्टोरी का मटेरियल नहीं होगा, विचार नहीं होंगे, तो कहानी कैसे लिखी जाएगी? कहानी लिखने के लिए सबसे पहले कथा वस्तु यानी विचार जरूरी है, मटेरियल जरूरी है, उसकी स्टोरी जरूरी है, विषय वस्तु जरूरी है। फिर पात्र, पात्र क्या करते हैं, आपस में डायलॉग से आप बात करने से कहानी को आगे बढ़ाते हैं। पात्र को चरित्र चित्रण भी कहते हैं। कथोपकथन अथवा संवाद, संवाद यानी डायलॉग। देशकाल अथवा वातावरण, देशकाल अथवा वातावरण से तात्पर्य समय परिस्थिति, समय परिस्थिति समाज के अनुसार कहानी की संरचना, कहानी का निर्माण। भाषा शैली, भाषा शैली मीन्स कहानी को कहने, कहानी को लिखने का तरीका, कहानी की भाषा तथा उद्देश्य और उस कहानी में निहित संदेश, शिक्षा, सीख। तो ये होने चाहिए कहानी रचना के लिए, ये तत्व जरूरी हैं। जब इन तत्वों का ताना बाना बुना बुनता है लेखक, जब किसी विचार को, जब किसी विचार को, किसी मन स्थिति को जब लेखक इन तत्वों के सांचे में, इन तत्वों के ढांचे में, जब इन तत्वों के ढांचे में अपने विचार या मन स्थिति को परखता है, रखता है, तो यह ढांचा तैयार होकर के क्या बन जाता है, कहानी बन जाता है। तो कहानी का जो पहला तत्व है, कहानी रचना के लिए पहली जरूरी चीज़ है क्या, कथा वस्तु यानी मटेरियल। कहानी लिखने के लिए क्या चाहिए आपको? सबसे पहले उसकी स्टोरी चाहिए, वो कहानी के लिए विचार होने चाहिए आपके पास, विचार। कहानी के ढांचे को कथानक अथवा कथावस्तु कहा जाता है। प्रत्येक कहानी के लिए कथावस्तु का होना अनिवार्य है, क्योंकि इसके अभाव में कहानी की रचना की कल्पना भी नहीं की जा सकती। कथानक के चार अंग माने जाते हैं, यानी आरंभ, आरोह, चरम स्थिति एवं अवरोह।
तो ये कथा वस्तु के चार पार्ट हैं। पात्र या चरित्र चित्रण। अब कहानी में कुछ करेक्टर भी होने चाहिए, पात्र भी होने चाहिए। ये देख रहे हो इसमें ईदगाह कहानी प्रेमचंद की बहुत ही प्रसिद्ध कहानी है, लोकप्रिय कहानी है, सुंदर कहानी है, कभी मौका मिले तो पढ़ना। इसमें हामिद बच्चा होता है, उसके साथ के दूसरे बच्चे भी होते हैं, हामिद की अम्मी होती है, हम्म, चिमटा होता है, मेला होता है, बहुत सारी चीज़ें इसमें लेखक प्रेमचंद ने इसमें पात्र लिए हैं। तो कहानी का संचालन उसके पात्रों के द्वारा ही होता है तथा पात्रों के गुण दोष को उनका चरित्र चित्रण कहा जाता है। चरित्र चित्रण से विभिन्न चरित्रों में स्वाभाविकता उत्पन्न की जाती है। चरित्र मीन्स करेक्टर। तीसरा जो तत्व है कहानी का वो है कथोपकथन यानी संवाद, संवाद योजना यानी डायलॉग। कहानी में डायलॉग होने चाहिए। ये जो कहानी का पिक्चर देख रहे हैं आप, ये कहानी चंद्रधर शर्मा गुलेरी की है। उसने कहा था, कहानी का नाम है, कभी मौका मिले तो पढ़ना, बहुत सुंदर कहानी है। उसने कहा था कथोपकथन यानी संवाद, आपस में डायलॉग करना। जो कहानी में लेखक ने पात्र लिए हैं, करेक्टर लिए हैं, उन करेक्टर के बीच जो बात चलती है उसको कहते हैं संवाद। संवाद कहानी का प्रमुख अंग होते हैं। इनके द्वारा पात्रों के मानसिक अंतर्द्वंद, मानसिक अंतर्द्वंद मीन्स मन की बात एवं अन्य मनोभावों को प्रकट किया जाता है। कहानी का चौथा जो तत्व बच्चों वो है देशकाल या वातावरण यानी सामाजिक परिस्थिति, तत्कालीन समसामयिक सामाजिक परिस्थिति, वातावरण, स्थान। कहानी में वास्तविकता का पुट देने के लिए देशकाल अथवा वातावरण का प्रयोग किया जाता है। यानी कहानी को मजबूत बनाने के लिए, सार्थक बनाने के लिए, उसे यथार्थ बनाने के लिए हमें जो समय, जिस समय का जैसा समाज है उस समाज के अनुरूप कहानी की रचना होनी चाहिए। समाज में जो अभी कौन-कौन सी समस्याएं हैं उन समस्याओं से रिलेटेड कहानी हो सकती है, समाज के दुख दर्द से रिलेटेड हो सकती है। तो हमारा जो आज का जो समाज है या किसी भी टाइम का जो समाज है उस समाज से संबंधित होनी चाहिए कहानी, उसके अनुरूप होनी चाहिए। तो ये हुआ आपका देशकाल और वातावरण। बच्चों कहानी, कहानी का जो अगला जो तत्व है वो है भाषा शैली। यानी जो लेखक के पास विचार भी हैं, लेखक के पास यानी कथानक विषय वस्तु मटेरियल भी है, पात्र भी हैं, डायलॉग भी हैं, है? समाज या देशकाल वातावरण भी है, लेकिन भाषा नहीं है तो फिर वो लेखक उस कहानी को कैसे सुनाएगा, कैसे लिखेगा? तो कहानी को लिखने के लिए क्या चाहिए? भाषा और शैली मीन्स उसको कहने का, उसको लिखने का तरीका। और तरीका कैसा? जो पाठक को या श्रोता को आनंदित करे, अच्छी लगे। प्रस्तुतिकरण के ढंग में, प्रस्तुतिकरण मीन्स प्रेजेंटेशन, प्रेजेंटेशन के ढंग में कलात्मकता लाने के लिए, कलात्मकता मीन्स, कलात्मकता मीन्स सौंदर्य, उसको अलग अलग भाषा व शैली से सजाया जाता है। जैसा पात्र होता है, पात्र के मुताबिक भाषा होती है, उसके रहन सहन के मुताबिक भाषा होती है, उसके पद के मुताबिक उसकी भाषा होती है। तो ये भाषा शैली इसका कहानी का प्रमुख तत्व माना जाता है। उद्देश्य, बच्चों, उद्देश्य मीन्स सीख, शिक्षा। कहानी से कोई ना कोई सीख मिलती है हमें, किसी ना कि हर किसा कहानी से कोई ना कोई सीख मिलती है, शिक्षा मिलती है। ईदगाह कहानी से शिक्षा मिलती है कि बच्चों को अपने माता पिता के प्रति समर्पित होना चाहिए, माता पिता के दुख को समझना चाहिए। जैसे हामिद चिमटा लाता है, खिलौने नहीं खरीदता। हा? हामिद चिमटा लाता है, खिलौने नहीं खरीदता। वो चाहता तो खिलौने खरीद सकता था, मिठाई खा सकता था, लेकिन हामिद अपनी अम्मी के लिए चिमटा लाता है, क्योंकि जब उसकी अम्मी खाना बनाती है तो उसकी अम्मी के हाथ आग से जल जाते हैं खाना बनाते समय, चिमटा नहीं उनके पास। तो हामिद जब मेले में, ईदगाह के मेले में जाता है तो वहाँ से चिमटा खरीद के लाता है अपनी अम्मी के लिए। और अम्मी जब हामिद के हाथ में चिमटा देखती है तो इतनी खुश होती है, मन ही मन तमाम दुआएं देती है हामिद के लिए। तो ये सीख मिलती है हमें कि बच्चों को माता पिता के दुख को समझना चाहिए, माता पिता की मन स्थिति को समझना चाहिए, और जितना माता पिता प्यार करते हैं बच्चों से, उतना ही प्यार बच्चों को भी माता पिता से करना चाहिए। तो हर कहानी की सीख होती है, शिक्षा होता है, उद्देश्य होता है, शिक्षा मिलती है। कोई भी कहानी शिक्षा से रहित नहीं होती है, हर कहानी से हमें सीख मिलती है, शिक्षा मिलती है। तो इसी को हम उद्देश्य कहते हैं। कहानी में केवल मनोरंजन ही नहीं होता, अपितु उसका एक निश्चित उद्देश्य भी होता है। उसमें कोई ना कोई शिक्षा, सीख, मानवीय मूल्य अवश्य निहित रहते हैं। जैसे ईमानदारी, हम्म, कहानी में कोई ना कोई मानवीय मूल्य होते हैं, जैसे ईमानदारी, सच्चाई, भाईचारा, एकता, परोपकार एवं कर्तव्यनिष्ठा। कर्तव्यनिष्ठा की बात करें, ईमानदारी की बात करें तो ग्यारहवीं क्लास में आपने पढ़ा होगा नमक का दरोगा कहानी, जो ईमानदारी और कर्तव्यनिष्ठा की शानदार कहानी है। हम्म, शानदार मूल्यों का इसमें प्रेमचंद ने उल्लेख किया है। ये चित्र देख रहे हैं बच्चों आप, बूढ़ी काकी, जो प्रेमचंद की कहानी है, बहुत ही सुंदर कहानी है। इसको आप देखना, बहुत सुंदर सीख मिलेगी। यानी घर के बुजुर्गों का हमें आदर करना चाहिए, उनको अपमानित नहीं करना चाहिए, उनका अनदेखा नहीं करना चाहिए, उनकी हेल्प करनी चाहिए, उनकी सेवा करनी चाहिए। ये सीख मिलती है हमें बूढ़ी काकी कहानी से, जिसमें कि एक जो छोटी बच्ची है घर में, वह अपनी दादी का कितना ख्याल रखती है, कितना सोचती है दादी के बारे में। तो ये बूढ़ी काकी है कहानी प्रेमचंद की, पढ़ना कभी मौका मिले तो। तो ये छठा जो तत्व था कहानी रचना का, वो था उद्देश्य। इस तरह से छह तत्व हो गए कहानी के बच्चों: कथानक, संवाद, पात्र या चरित्र चित्रण, देशकाल और वातावरण, भाषा शैली और उद्देश्य। ये छह तत्वों से कहानी का निर्माण होता है, कहानी की रचना होती है। धन्यवाद बच्चों, मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। Thank you.